मैं हूँ जून जूलाई तेरे जिसे नीचे और गस मारूगा ना छोड़ूगा ना स्मोक जिसे ब्रॉर डस प्राउड अप होंगे अभी और स्भी लिखा ओट पे मारूख ली छक्के ये बिटा पाउर फ्ले करने का मन नहीं करेगा तो इस सॉंग अफ दे को चेक कर ना ना भूलें तो Emie Way का हुप पाड़ स्टार्ट होता है जिसमें वो बताते हैं कि ये रैपर nadो जो हैं वो सिर्फ अमीर होने के लिए रैप कर रहे हैं और मैं यहाँ कर रहा हूँ लेगेसी के लिए आपको पता ही होगा की जो चीज लेगेसी के लिए की जाती है वो सालों साल बाद भी खतम नहीं होती और मेरे गानों को जच करने बैटे हैं कुछ यूट्यूब वो मेरे लिए नेगेटिव एनेजी की तरह हैं मतलब अभी एमिवे के गुड़ बॉय ट्रेक पर काफी लोग उलता सीधा बोल रहे थे दुश्मन की ज़रूरत नहीं क्योंकि मेरे ही लोग अब बन गए है एनमी सो जो पहले साथ हुआ करते थे अब वही लोग क्रिटिसाइज कर रहे हैं और मैं कुप कर रहा हूं राद दिन स्टूडियो में मैं यहाँ पका रहा हूं स्टूडियो में पका रहा हूँ तो म्यूजिक ही तो बनाऊंगा ना ये लोग मुझे शेफ बावर्ची समझ कर मुझसे खाने की रेसिपी मांग रहे हैं वही एमीवे बता रहे की अरे मैं स्टूडियो का शेफ हूँ रसोई घर का नहीं मेरा गुड़ बॉय ट्रैक एक दिन में चार मिलियन टच कर गया था जैसे मैं चार मिलियन चार मिलियन पोकमॉन का फायर वर्जिन है और ये देखकर इनके पीछे आग लग गई चार मिलियन ड्यूज और उसमें हनी सिंग भी थे और आश केचम पोकमॉन से ही रेलेटड है ये गलत भी हो सकता है क्योंकि मैं देखा नहीं कभी और मैं इनको पोक कर रहा हूँ और ये हो जाते हैं मॉन मॉन मीन्स होता है चुपपी साद लेना और सुनाई दे रहा है पोकमॉन की तरह अनिमे वाले हाज री लगा दो नीचे और मैं इनको पोक क्यों कर रहा हूँ क्योंकि ये चुपके से डिस करते हैं और फिर मुझसे चाहते हैं कि मैं इनको छोड़ दू माइक पर गाना रिकॉर्ड करूँ तो इनको छोड़ दूँ इनके बारे मैं ना बोलूँ और ये Microsoft की तरह लगे soft और मैं हूँ कौन इसका reference आपको आगे पता चलेगा और उसके जैसे मैंने कर दिया जीतना युद्ध में देश को जीत लेना वही M.E.W. कह रहे की जिससे जिससे भी हुई सब में मुझे मिली जीत और ये AI AI means artificial intelligence ये लोग बस खाली करते हैं manipulate मतलब AI से आजकल देखा होगा क्या क्या हो रहा है किसी का face किसी की वीडियो उठा कर चिपका देना और बदनाम कर देना और hip hop में दूसरे singer की voice उसमें डाल कर खुद के lyrics लिखकर डिस कर देना जिससे वो same to same ऐसा लगता है कि सामने वाले ने सच मुझ का डिस किया है जो first time सुनता है वो इसको real मान लेता है वही M.E.W.E. बोल रहे कि ये AI से manipulate कर रहे है अगर मेरे सामने ये बनेंगे गोट गोट एक होता है greatest of all time और इसका short form है goat तो goat means हो जाता है बकरा तो ये अगर गोट बनेंगे तो चड़ा दूँगा इंकी बली बकरे की बली दी जाती है ज्यादा तर और बकरा ईद में तो बकरे की ही बली दी जाती है तो वही M.E.W.E. कह रहे कि अगर मेरी गली आए ये सब गोट गोट बनकर तो एक तरफ से सब की बली चड़ा दूँगा और माहौल बन जाएगा बकरा ईद वाला कोई भी बनना नहीं मेरे सामने अब गोट तो कृष्णा ने कहा था कि मैं अपने पंच लाइन जब माइक पर गाता हूँ तो मेरे शब्दों का पंच माइक टाइसन के पंच जैसा होता है तो वही M.E.W.E. बोल रहे कि तुम्हारे पंच माइक टाइसन की तरह है तो मेरे पंच मुहमद अली की तरह है ये मुझे बस एक नजर से देखे जा रहे हैं कि मैं कैसे हूँ चाइयों की सीडी चरता जा रहा हूँ और लिखावट मेरी M.E.M. जैसी और बाज मेरे मार्शल मैदर्स जैसे लिरिकली क्रिमिनल हूँ और अपने पंच लाइन मैं तुम्हारे ब्लैडर पर मारता हूँ ब्लैडर मीन्स पिस जहां जमा होता है वो बॉडी का पार्ट और मैं हर महीने गाने डालता हूँ पर मैं में वेदर नहीं हूँ फ्लॉइड में वेदर भी बहुत खतरनाक बॉकसर है अंडिफीटेड है 50 एंड ओ से और मेरे अपोनेंट भी अब मेरी लिखाई पर प्राउड होंगे पाउर प्ले में बैटिंग करने में मज़ा आता है फिर से तुमको अपनी डैश मरवानी है तो बताओ तुम्हारी कब लूँ तुम लोग हेट ले रहे हो लोगों से और मैं लव ले रहा हूँ समझ तो आ गया होगा महेर इसलाम रिलीजन में शोहर यानी हस्बेंड अपनी वाइफ को देता है तो एमीवे कह रहे की गौट से मिला है महेर और मैं बिल्ला हूँ मतलब मैं जब पैर रखता हूँ तब ये लोग फुट जाते हैं मतलब भाग जाते हैं और सर्फ मींज वो क्राशिंग वेवस जिससे बहुत खतरनात लहरे बनने लगती हैं वो भी कह रहे की जब मैं पैर रखता हूँ तो ये सब हो जाता है मतलब मेरा चेहरा जब ये देखते हैं तब ये दर्द सहते हैं और ये लोग कर्ज यानी उधार ले रहे हैं जिससे मसले हो जाते हैं दोनों के बीच में तो फिर मतलो इसका मतलब ये की जब तुम पोक करके मुझसे फेम का उधार मांगते हो तो फिर मैं देने लग जाता हूँ तो लेने से डरते हो तो क्यों पोक करते हो क्यों उधार मांगते हो मतलबी हो तुम लोग सिर्फ फेम के लिए आते हो इस लट को अपनी सुधारो और अब मत पढ़ना इसमें बस अब निकल लो वट लो रीसेंट टाइम में एमिवे वसेज क्रिशना हुआ था इसलिए इंग के फेवरेट मतलब क्रिशना को हराया और पहुचा दिया हिंदी को इंडिगो फ्लाइट से ग्लोबल मतलब क्रिशना बाहर के हैं तो वहां के लोग भी सुने होंगे और डैक्स के साथ कॉलाब करके हिंदी को रेप्रेजन किया क्रिशना की हाइप जब डिस बैटल खेले थे तब थी और अब चली गई है ऐसा एमिवे का मानना है और पंजाब से तो प्यार होगा ही समझ जाओ मैं एक्स्प्लेन नहीं करने वाला मतलब मेरे भाई हैं चारो तरफ और जब बीफ होती थी तो सब चुटी करके मेरे साथ खड़े थे और अगर ये मेरे सामने फेल हो जाते हैं तो मैं इंका फिर से टेस्ट लेता हूँ और मेरे क्लास तक आओ और गाना बनाओ फिर डीपेस्ट इनको मैं इतने बार क्यों दूँ मतलब इनके लिए मैं इतना क्यों लिखू मैंने बहुत सारे रैपर्स को रोस्ट किया है अब दिखते हैं वो जैसे बार क्यू मेरे फैंस डेंजर हैं ये बाहर निकल भी क्यों रहे हैं इनको घर में ही होना चाहिए क्योंकि मेरे फैंस डेंजर है और खुद को ये कहते है गैंग्स्टर बट ये लगते है बाबी गैंग्स्टर तो कृष्णा ही बोला करते है खुद को खड़ाओ माइक पे कसम करने बिना वेपन जुबान से खतल करने तो कृष्णा स्टिक लेकर खड़े थे डंडी मत समझ लेना वेपन है वो तो एमिवे अपनी जुबा से खतम करने निकले है और स्की मास्क इसलिए होता है खतम करके दफन करने तो यहाँ पर एमिवे का ट्रेक खतम हो जाता है एमिवे ने निव फ्लो ट्राइ किया काफी अच्छा लगा सुनकर ड्रिल सॉंग था लिरिक्स काफी सटीक दे रहे हैं सॉंग आवरेज था मज़ा आया ओके थैंक्स फॉर वर्चिंग